मैं अपने कैमरामैन को कहूँगा कि एक बार वो tattoo को सामने से दिखा दे। आप देख सकते हैं यहाँ पर मनोज तिवारी है, इसके बाद रवि किशन है, इसके बाद दिनेश लाल यादव है। हूबहू सेम टू सेम आप देख सकते हैं ये जो भैया है अपने छाती पर तीनों हीरो का tattoo बनवा दिए हैं। लीजिए कैमरामैन को कहूँगा दिखाने के लिए, देख लीजिए यहाँ से कैसे करके ये पंडित जी का लुक बनाए हुए हैं पूरा, कि इसका क्या मतलब है।
मतलब देखिए इसका ये है कि इसका मतलब दो तीन रीज़न है।
हम्म, आप बोल रहे हैं कि पागल है, आप कैसे पागल है ये बताइए।
मैं पागल हूँ, मैं ज़ाहिर करके बता सकता हूँ।
अच्छा। हाँ।
लोग कह रहे थे ना कि पवन खेसारी का तुम क्यों नहीं बनवाया, कि तुमने ऐसे लोग को बनवा लिया कि तुम्हारे माइंड में आया कि, तो मैं उन लोगों को बता देना चाहता हूँ कि मैं पागल हूँ।
हाँ। सोशल मीडिया पर आपका वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें कमेंट बॉक्स में मैंने जाके देखा तो उसमें आपको बोला जा रहा है कि पागल है, गधा है, उल्लू है, मतलब वायरल होने के लिए कुछ भी करता है।
हाँ, कभी किसी की माँ को, किसी की बहन को, मतलब खुद अपनी माँ बहन को एक दूसरे के तरफ से गाली गलौज क्षेत्रवाद के तहत आरा के लोगों को, छपरा के लोगों को लड़वाते रहे लोग। 108 किलोमीटर यात्रा पैदल तय करके उनसे मिलने जाऊंगा ताकि लोगों को लगे कि मतलब भोजपुरी में कोई है। अश्लील मुक्त कहने का मतलब मेरा ये है कि जहाँ भोजपुरी की बात आती है वहाँ पे थोड़ा बहुत भोजपुरी में कुछ वर्ड्स ऐसे हैं ना कि जो कि सुनने में थोड़ा सा ऑड होता है, तो उसको लोग अश्लील बोलते हैं। अभी हमको
जब ये बन रहा था तो क्या ब्लड भी आ रहा था?
देखिए मनोज तिवारी भैया और दिनेश लाल यादव भैया का बनवाए थे तो उसमें तो ब्लड नहीं आया था, लेकिन जब रवि किशन भैया का बनवाए थे तो इसमें ब्लड आया था।
कितना खर्च आया?
खर्चा, सब लोग खर्चा का ही बात करता है।
बिल्कुल पूछेंगे, क्यों नहीं पूछेंगे, ये सवाल है पब्लिक का।
बिल्कुल खर्चा जी सत्ताईस हज़ार रुपया खर्चा आया था।
सत्ताईस हज़ार रुपया खर्च आया।
हाँ, मतलब दर्द तो हुआ, लेकिन कहते हैं ना कि जहाँ प्यार है, जहाँ भाव है, जहाँ स्नेह है, वहाँ दर्द का कोई जगह नहीं होता।
दर्द हुआ? नमस्कार, आप देख रहे हैं Apna City News तक। दोस्तों, आपने देखा होगा tattoo गर्ल को, लेकिन आज जो मेरे साथ वो tattoo हुआ है। लेकिन सबसे यूनिक बात यहाँ पर यह है कि लोग भोजपुरी में पवन सिंह और खेसारी लाल यादव का tattoo बनवाते हैं और यहाँ पर एक लड़की बागेश्वर बाबा का tattoo बनवाए हैं जो कि खूब बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है। लेकिन अभी जो मेरे साथ जो लड़का देख रहे हैं और यहाँ पर देख सकते हैं आप मनोज तिवारी का, रवि किशन का और दिनेश लाल यादव का tattoo बनवाए हैं। सबसे पहले सर आपका स्वागत
जी, मैं भी Apna City News के सभी दर्शकों का स्वागत करता हूं और आपका भी स्वागत करता हूं।
Apna City News. क्या आया, आया, आया आपके मन में जो ये tattoo बनवाए?
मन में <laughs> जैसे सब लोग सवाल कर रहे हैं वैसे आप भी कर रहे हैं।
बिल्कुल
जी, मन में मतलब यही बात आया था कि मैं लोगों को ये दिखाना चाहता था कि मतलब भोजपुरी भाषा कहीं ना कहीं अपने यूपी बिहार के लिए सबसे गर्व है, ठीक है, और उसको कुछ कलाकार धूमिल कर दिए हैं, ठीक है, और ये लोग भी भोज-, भोजपुरी को स-, संचालित किए हैं और कहीं ना कहीं मतलब बिना विवाद के, बिना जातिवाद के, बिना क्षेत्रवाद के अच्छे तरह से लोग भोजपुरी को चलाए हैं और अभी तक चला रहे हैं।
बिल्कुल।
अभी राजनीति में जाने के बाद, सांसद होने के बावजूद भी इन लोगों का मूवी, इन लोगों का सीरीज, इन लोगों का सॉन्ग आ रहा है, बिल्कुल अश्लील मुक्त।
लोग बात बात करते हैं।
आपका इशारा कहाँ है?
क्या?
आप जो बोल रहे हैं अश्लील गाना के बारे में बोल रहे हैं, आपका इशारा कहाँ है? क्या किसको?
अश्लील मुक्त अश्लील मुक्त कहने का मतलब मेरा ये है कि जहाँ भोजपुरी की बात आती है वहाँ पे थोड़ा बहुत भोजपुरी में कुछ वर्ड्स ऐसे हैं ना कि जो कि सुनने में थोड़ा सा ऑड होता है तो उसको लोग अश्लील बोलते हैं।
हम्म, हम्म।
ठीक है तो इन लोगों का मतलब अभी दिनेश लाल यादव जी का सबसे ज़्यादा मूवी का सॉन्ग वायरल होता है उनका एल्बम से ज़्यादा मूवी का सॉन्ग वायरल होता है जो कि हर परिवार में लेडीज़ भी जेंट्स भी मतलब बुजुर्ग लोग भी हर लोग सुनते हैं उस चीज़ को काफ़ी अच्छा लगता है। मेर, मेरा इशारा इधर था।
अच्छा लोग पवन सिंह खेसारी लाल यादव का tattoo बनवाते हैं लेकिन आपने तीनों का बनवाया क्या कहना चाहेंगे? दर्द हुआ?
दर्द तो हुआ लेकिन कहते हैं ना कि जहाँ प्यार है जहाँ भाव है जहाँ स्नेह है वहाँ दर्द का कोई जगह नहीं होता।
मतलब इतना प्यार करते हैं कि तीन तीन tattoo एक साथ बनवाएँ लोग एक tattoo बनवाते हैं तो हालत ख़राब हो जाता है।
कुछ संदेश देने के लिए कुछ करना पड़ता है, किसी को बचाने के लिए कुछ करना पड़ता है। तो ये हम भोजपुरी, जितने भोजपुरी भाषी, भोजपुरी देखने वाले सभी लोग या भोजपुरी को जो नष्ट कर रहे हैं, जो भोजपुरी को धूमिल कर रहे हैं, उनको हम ये संदेश देना चाहते हैं कि अगर करना है तो कुछ इनके तरह कीजिए कि लोग आपको गाली ना दें, आपको भी सम्मान करें। जैसे मैंने आज इन तीनों का tattoo बनवाया बनवाया है तो आग, आगे वाले आने वाले समय में आपके लिए भी कोई कुछ करे ताकि आपको गर्व महसूस हो।
मैं अपने कैमरामैन को कहूँगा कि एक बार वो tattoo को सामने से दिखा दे। आप देख सकते हैं यहाँ पर मनोज तिवारी है इसके बाद रवि किशन है इसके बाद दिनेश लाल यादव है। हूबहू सेम टू सेम आप देख सकते हैं ये जो भैया है अपने छाती पर तीनों हीरो का tattoo बनवा दिए हैं जो कि एकदम बॉलीवुड भोजपुरी में छाए हुए हैं और पवन सिंह खेसारी लाल यादव तो छाए हुए हैं। अच्छा एक बात बताइए कितना खर्च आया?
खर्चा सब लोग खर्चा का ही बात करता है।
बिल्कुल पूछेंगे क्यों नहीं पूछेंगे?
बिल्कुल खर्चा जी सत्ताईस हज़ार रुपया खर्चा आया था।
ये सवाल है पब्लिक का। सत्ताईस हज़ार रुपया खर्चा आया।
हाँ मतलब खर्चा तो इसमें चौबीस हज़ार रुपया ही आया है लेकिन मैंने अलग से इसका ट्रीटमेंट लिया था तीन हज़ार का जो कि इन्फेक्शन वगैरह से बचा के रखेगा।
अच्छा लोग तो एक रुपया खर्चा नहीं करना चाह करना चाहते लेकिन आप इन हीरो के पीछे सत्ताईस हज़ार रुपया खर्चा कर दिए क्योंकि पब्लिक का सवाल रहेगा ये।
बात ही कुछ ऐसी थी।
क्या थी?
बात ही कुछ ऐसी थी। अभी आपको भी पता होगा और सब लोग को ये बात पता है कि हमारा भोजपुरी का अस्तित्व खत्म हो रहा था।
हम्म।
ये सिर्फ आरा छपरा के कलाकारों के कारण। कलाकार तो बहुत सारे लोग हैं लेकिन सिर्फ उन दोनों के कारण। और उन लोगों के अंदर कहीं ना कहीं ये चीज़ था कि जो हम है सो कोई नहीं है, कोई नहीं है।
कोई नहीं है।
और इस मतलब जातिवाद और क्षेत्रवाद और इस भावना के साथ वो लोग मतलब जो नहीं करना वो कर दिए।
हम्म।
कभी किसी की माँ को, किसी की बहन को, मतलब खुद अपनी माँ बहन को एक दूसरे के तरफ से गाली गलौज क्षेत्रवाद के तहत आरा के लोगों को, छपरा के लोगों को लड़वाते रहे लोग।
हम्म।
और आज खुद एक जगह है।
लेकिन आज तो देख रहे हैं कि रवि किशन दोनों को मिलवा दिए हैं।
हम्म, तो वही तो कह रहे हैं ना कि जहाँ सद्भावना और जहाँ सौहार्द रहेगा, जिसके संपर्क में जो जाएगा वैसा ही होगा ना। तो आज रवि किशन जी के साथ वो लोग थे, रवि किशन जी ने मिलवा दिया।
और आज बोल रहे हैं कि मतलब हम लोग भाई भाई हैं।
हम्म।
क्या गारंटी है कि आज रवि किशन जी मिलवा दिए, आदर्श मानते हैं उनको और उनको उनका मान रखने के लिए ये लोग कर लिए, लेकिन क्या गारंटी है कि कल फिर मतलब ऐसा विवाद कुछ नहीं होगा?
आप खुश हैं कि पवन सिंह और खेसारी लाल यादव मिल गए हैं तो?
बिल्कुल खुश हैं और कहीं ना कहीं उम्मीद करते हैं कि आने वाले समय में ऐसा विवाद जो जो विवाद शुरू से लेकर अभी तक चल रहा था करीब 10-15 सालों से, ये विवाद ऐसा ना हो।
हम्म।
मैं यही कहना चाहूँगा उन दोनों भाई से कि मतलब कहीं ना कहीं वो लोग मिले हैं ना तो पूरा मतलब आरा छपरा में उमंग छाया हुआ है, उमंग छाया हुआ है, लेकिन कुछ लोग उदास भी हैं।
हम्म। क्यों उदास क्यों होंगे?
जैसे कि अभी समर गौतम है, क्योंकि उनका बाजार इन्हीं लोग से चल रहा था,
अच्छा, किसी का मतलब रोजी रोटी बंद हो गया?
बंद नहीं हो गया, डाउन हो गया।
हम्म।
अभी देख रहे हैं कि वो लोग एम आर का काम करते थे, फिर बीच में भोजपुरी को अश्लील मुक्त करने आए, लेकिन इतना गाली गलौज, इतना मतलब ये किए कि मतलब उनका ये बढ़ गया, फैन फॉलोअर्स बढ़ गए, वो लोग अपना चैनल बना लिए, अपना पोर्टल बना लिए, और अभी देख रहे हैं कि वो लोग सिंगिंग का काम कर रहे हैं। मतलब कोई डॉक्टर को यार सिंगिंग करते हुए तो कहीं ना कहीं मतलब वो लोग अपना बाजार बनाने के लिए आए थे मार्केट में, और आज ये होने की वजह से उन लोगों का बाजार कहीं गिरता हुआ दिख रहा है।
अच्छा, आप ये लुक कैसे बनाए हुए हैं? आप पूरा पंडित जी बने हुए हैं, देख लीजिए, कैमरामैन को कहूँगा दिखाने के लिए, देख लीजिए यहाँ से कैसे करके ये पंडित जी का लुक बनाए हुए हैं पूरा, कि इसका क्या मतलब है?
मतलब देखिए इसका ये है कि इसका मतलब दो तीन रीज़न है।
हम्म।
सबसे पहला रीज़न है कि देखिए एक ये होता है ना कि जैसे कि मान के चलिए कि आदमी कैजुअल ड्रेस पहनता है या फॉर्मल ड्रेस पहनता है, हर जगह के लिए अलग अलग ड्रेस है, ठीक है। तो अगर कैजुअल ड्रेस आप पहनते हैं और उसके ऊपर अगर आपको बोला जाए शर्ट या टी शर्ट उतारने को, तो अगर आप उस समय उतारेंगे ना तो आपका यहाँ पे कमर पे पर बेल्ट दिखेगा या पैंट का कुछ डोरी वगैरह दिखेगा, तो वो थोड़ा सा देखने में अच्छा नहीं, अभद्र टाइप का लगता है। लेकिन धोती मतलब एक ऐसा पहनावा है ना कि आप कहीं भी मतलब भोजपुरी में ज़्यादातर धोती का ट्रेंड्स है। और मैं लोगों को ये दिखाना चाहता हूँ कि मतलब ये हमारे भोजपुरी और हमारे मिट्टी से जुड़ी हुई है, इसका उपयोग हमेशा होना चाहिए। और दूसरा नंबर बात कि ये जो धोती है ना काफ़ी कंफर्टेबल है और इसको पहनने के बाद हमें एक अच्छा लुक मिलता है, क्योंकि बहुत सारे कमेंट्स आए थे वीडियो में, तो मैंने देखा कि मतलब सब कुछ सही है, लोग कुछ लोग अच्छे कुछ लोग बुरे बोल रहे थे, लेकिन मेरे पहनावा को लेकर लोग अच्छा बोल रहे थे कि नहीं कहीं ना कहीं ये अच्छा है।
सोशल मीडिया पर आपका वीडियो वायरल हो रहा है, जिसमें कमेंट बॉक्स में मैंने जाके देखा तो उसमें आपको बोला जा रहा है कि पागल है, गधा है, उल्लू है, मतलब वायरल होने के लिए कुछ भी करता है।
हाँ, मैंने भी देखा और मुझे भी कुछ लोगों के द्वारा ये चीज़ बताया गया कि मतलब कि क्या तुम कर दिया कि लोग तुम्हें ये बोल रहे हैं। तो मैं उन लोगों को बताना चाहता हूँ कि मतलब सही में मैं पागल हूँ, सेवेंटी फाइव परसेंट मैं पागल हूँ। लोग अपने आप को पागल नहीं कहते हैं, लोग इस चीज़ को अगर पढ़ते ना तो लोग विवाद करते, लेकिन मैं किसी को विवाद, किसी से कुछ विवाद नहीं करूँगा। और मैं बोलना चाहता हूँ कि मैं पागल हूँ इन तीनों भाई के प्रेम में मैं पागल हूँ।
एक बार आप बोल रहे हैं कि पागल है, आप कैसे पागल है ये बताइए।
मैं पागल हूँ, मैं जाहिर करके बता सकता हूँ।
अच्छा। हाँ।
लोग कह रहे थे ना कि पवन खेसारी का तुम क्यों नहीं बनवाया, कि तुमने ऐसे लोग को बनवा लिया कि तुम्हारे माइंड में आया कि, तो मैं उन लोगों को बता देना चाहता हूँ कि मैं पागल हूँ।
हाँ।
मैं सबसे पहले पागल हूँ मनोज तिवारी भैया का, क्योंकि दिनेश लाल यादव जी और रवि किशन जी भी उनको आदर्श मानते हैं, तो अगर वो उनके आदर्श हुए तो मेरे भी आदर्श हुए।
हम्म।
मैं पागल हूँ मनोज तिवारी भैया का नाम का, जो कि अभी बिहार में दो महीने पहले बागेश्वर धाम के पीठाधीश धीरेन्द्र शास्त्री जी आए थे।
अच्छा।
बिहार के ना समझ नेताओं के द्वारा उनको रोकने का, उनके प्रोग्राम को कैंसिल करने का योजना बनाया गया था और ये भी बोला गया था कि अगर वो आएंगे तो हम एंट्री नहीं लेने देंगे, ऐसे कर। लेकिन उस सिचुएशन में मनोज तिवारी जी यूपी से आते हैं बिहार, और बिहार मतलब एक जैसे होता है ना कि महाभारत में अर्जुन का रथ के सारथी श्री कृष्ण बनते हैं, ठीक उसी तरह उनका एंट्री होता है और वो एयरपोर्ट से लेकर पूरे पटना का भ्रमण करते हुए उनको नौबतपुर लेकर जाते हैं। वो चीज़ मेरे दिल को छू गया, क्योंकि
रवि किशन के बारे में बताइए।
हाँ, तो अब रवि किशन जी के बारे में बोले, मैं इनके भी नाम का पागल हूँ और मैं सच में मैं पागल हूँ।
हम्म।
बता देना चाहता हूँ कि अभी लोग कहते थे ना कि मैंने भोजपुरी को ये किया, मैंने भोजपुरी को वो किया, मैं उन लोगों को बताना चाहता हूँ कि ये लोग आपसे पहले भोजपुरी को बॉलीवुड में लेकर गए हैं, कई सारे भोज हिंदी मूवी में विलेन का रोल किए हैं रवि किशन जी।
अच्छा, दिनेश, दिनेश लाल।
और, और, और अभी, अभी मतलब आईपीएल जो हुआ था उसमें विदेश तक भोजपुरी भाषा को पहुँचा है अपने कमेंट्री के जरिए। वो चीज़ मेरे दिल को छुआ।
अच्छा, अच्छा बताइए दिनेश लाल यादव के बारे में।
हाँ, दिनेश लाल यादव जी का, उनका भी संबंध इसी से है। लोग कहते हैं कि मैंने भोजपुरी में ये लिया, मैंने, हमको ये अवार्ड मिला, तो उनको बता देना चाहता हूँ कि दिनेश लाल यादव, यादव जी एक सांसद होने के बावजूद एक समाज सेवक भी हैं और एक अच्छा खासा पारिवारिक माहौल में रहते हैं। मतलब कहीं भी देखिएगा उनको ना तो उनके पीछे 200-300 लोगों का सैलाब होता है। तो मैं उन लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि बाबू इतना कुछ होने के बावजूद भी अभी वो उनका मूवी आता है ना तो ट्रेंड्स करता है और हर साल उनका हर मूवी एक दो वर्ष का हकदार होता है, जो कि ये साबित करता है ना कि मतलब उनके अंदर कुछ ऐसा चीज़ है। और भाव प्रेम की तो बात ही मत कीजिए कि जहाँ भी लोग रहते हैं तो ऐसा लगता है ना कि वो लोग भरत, राम लक्ष्मण भरत की तरह रहते हैं। और उस चीज़ को देखकर मुझे भी ऐसा लगता है कि शायद मैं भी उस बीच में रहूँ और मैं भी एक शत्रुघ्न का रोल अदा करूँ।
अच्छा एक, अच्छा एक बात बताइए, बनाने में कितना समय लगा?
भैया बनाने में मिनिमम अगर हम बात करें तो एक tattoo में पाँच घंटे आया था समय।
पाँच घंटे लग गया।
हाँ, मिनिमम।
अच्छा एक बात बताइए, जब ये बन गया तो इसके देख रेख के लिए क्या सब आगे कर रहा है?
देख रेख यही था कि वो लोग का केयर था कि मतलब पंद्रह दिन तक बिल्कुल पानी से इसको बचाना है, अगर खुजली हो तो नाखून नहीं लगाना है, उसको किसी तरह से रफ नहीं करना है, ये वो बहुत सारा चीज़ था। और दूसरा था कि मतलब इसको पैंतालीस दिन तक मतलब धूप में नहीं जाना है, ये उसका बाल रिमूव नहीं करना है, ये नहीं करना है, वो नहीं करना है। लेकिन उन लोगों का ट्रीटमेंट के बाद में जब उनके पास आया तो डॉक्टर से सलाह लिया और कुछ तीन हज़ार रुपये का इसका आफ्टर केयर लिया और अब सही है, इनको ना कोई इन्फेक्शन है और ना मतलब कुछ ऐसा अभी हमको ये
जब ये बन रहा था तो क्या ब्लड भी आ रहा था?
देखिए मनोज तिवारी भैया और दिनेश लाल यादव भैया का बनवाए थे तो उसमें तो ब्लड नहीं आया था, लेकिन जब रवि किशन भैया का बनवाए थे तो इसमें ब्लड आया था। उस समय हमें डर हो गया था कि शायद ऐसा इन्फेक्शन हो सकता है, वो लोग भी बोले कि थोड़ा सा इस बार आपको ध्यान देने की ज़रूरत है क्योंकि ब्लड इस बार बहुत ज़्यादा आया है। एक्चुअली में बात यहाँ पे ये था ना कि ये बीच में बना है, यहाँ पे हड्डी ज़्यादा होती है।
आप वायरल होने के लिए ये सब कर रहे हैं क्या? tattoo बनवा रहे हैं? बनवाए।
जी कहीं ना कहीं मकसद तो यही है, लेकिन जरिया कुछ दूसरा है।
हम्म। हम्म।
कुछ लोग वायरल होने के लिए बहुत कुछ कर रहे हैं, जैसे कि अभी हम अपने तेज प्रताप भैया की बात करें, वो किसी की पहचान की मुहताज नहीं है और उनके मतलब घर में कुछ ऐसी चीज़ की कमी नहीं, अगर उनका दस पुश्त भी आता है ना तो बैठ कर खाएगा।
हम्म।
लेकिन प्रताप भैया पर्यावरण मंत्री हैं और उसके बाद मतलब वो फेमस होने के लिए एक ब्लॉग बना रहे हैं, ब्लॉगर अभी हुए हैं, यूट्यूब पे ब्लॉगर है, अच्छा खासा सब्सक्राइबर है।
हम्म।
अभी आप जाइएगा अटल पथ पे तो उनका होर्डिंग बहुत बड़ा लगा हुआ है, एक लाख जब सब्सक्राइबर कंप्लीट हुआ था उस चीज़ का। और अभी डिज्नीलैंड मेला लगा था तो वो गांधी मैदान में गए थे और बोल उसमें एक हम तो सुने तो मुझे बहुत हंसी आया कि उसमें वो बोल रहे थे कि मतलब पटना के अलग अलग ज़िलों, पटना में पटना के अलग अलग ज़िलों से लोग आए हैं।
हम्म।
यार पटना तो खुद ज़िला है, पटना में और अलग कौन सा ज़िला हो गया जहाँ से लोग डिज्नीलैंड मेला देखने गए थे।
अच्छा।
तो मेरे कहने का मतलब है कि लोग वायरल होने के लिए मतलब उतना अच्छा खासा फैमिली से बिलोंग करने के बावजूद वायरल होने के लिए और अपना कहीं ना कहीं मतलब हाँ नाम फेमस करने के लिए वो ये सब कर रहे हैं।
नेम फेम।
तो हम तो आम इंसान हैं, एक मेरा बैकग्राउंड भी सही नहीं और मैं एक मतलब आम इंसान हूँ।
क्या तीनों एक्टर से मिलेंगे आप?
बिल्कुल मिलूंगा, बिल्कुल।
हम्म। इसीलिए बनवाएं tattoo क्या?
हाँ बात यही है कि देखिए मतलब कहीं ना कहीं मेरे अंदर एक भाईचारे का भावना है। मैं चाहता हूँ कि वो लोग भरत, राम लक्ष्मण भरत की तरह रहते हैं तो उसमें एक शत्रुघ्न का रोल मैं भी अदा करूँ, ठीक है। तो कहीं ना कहीं मतलब आजकल बहुत बड़े बड़े लोग मिलना तो कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन बहुत सारे लोग हमको इस tattoo बनने के बाद ट्रोल भी किए कि तुम्हारे जैसा लोग उनके घर में नौकर का काम करते हैं तो उनका जूता पोंछते हैं तो ये करते हैं वे करते हैं, तुम क्या वहाँ तक जा पाओगे। हमने उनको चैलेंज किया, ठीक है मैं भी यहीं हूँ और जाऊँगा और ऐसी दिल में जगह बनाऊँगा कि कभी दिल से उतरूँगा नहीं, और कलाकारों की तरह नहीं कि गया वीडियो बना उसका ये हो गया, और ऐसी नहीं। ये मुझे पूरा विश्वास है कि वो लोग कहीं ना कहीं मुझे एक भाई के तौर पे अपनाएंगे, भले ही मतलब उनसे हमें कुछ नहीं चाहिए, ना पैसा चाहिए ना मतलब कुछ ऑफर चाहिए, मतलब कुछ नहीं चाहिए, बस एक भाई का प्यार चाहिए। और हाँ मिलने की बात आप कर रहे हैं ना तो आपको आने वाले समय में दिखेगा मिलना जुलना, मतलब ऐसे नहीं कि गए मिल कर आ गए, वो भी होगा ना कि दो तीन दिन का समय होगा और दो तीन दिन मतलब कुछ मतलब भव्य तरीके से होगा। योजना कुछ ऐसी है हमारी कि मतलब मिलना, अभी यहाँ से मैं बनारस जाऊँगा, बनारस में बाबा विश्वनाथ का दर्शन करने के बाद माँ विंध्यवासिनी का दर्शन करूँगा और वहाँ से दर्शन करने के बाद मतलब जितना किलोमीटर हो, शायद मेरा अनुमान है, लोग मुझे बताएं हैं कि लगभग 122 या 123 किलोमीटर उनका बनारस से आजमगढ़ पड़ता है, लेकिन मैं उतना नहीं, लेकिन 108 किलोमीटर यात्रा पैदल तय करके उनसे मिलने जाऊंगा, ताकि लोगों को लगे कि मतलब भोजपुरी में कोई है कोई है भाई कि एक भाईचारे का व्यवहार लेकर एक मतलब शांतिपूर्ण भोजपुरी को चला रहा है, ठीक? इससे लोगों को प्रेरणा मिलेगा कि हम भी मतलब कुछ ऐसा करेंगे कि हमारे लिए भी कोई पागल हो जाए और मेरे लिए भी कुछ ऐसा करे।
चलिए धन्यवाद। तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा, ये भैया का tattoo जो काफ़ी मेहनत कर और दर्द झेल करके इसने tattoo बनवाया है। तो इनको आप ज़्यादा से ज़्यादा प्यार दीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि ये वीडियो और भी लोगों तक पहुंच पाए। बाकी इस वीडियो के बारे में आपकी क्या प्रतिक्रिया, आप नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय हमारे साथ जरूर शेयर कर सकते हैं। अगर इस वीडियो को फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फॉलो कीजिएगा और इस वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।
धन्यवाद।